तो भैया जीत गए हम आयरलैंड में टी ट्वेंटी सीरीज, मगर क्या टी ट्वेंटी के सवालों से मिलेंगे हमें वनडे के जवाब? बस इसी गुत्थी को सुलझाने में लगे हैं हमारे चीफ सेलेक्टर, हेड कोच और कप्तान साहब। नमस्कार, मेरा नाम है अतिशय, आप देख रहे हैं crico. World cup पर अगर नजर गड़ाएं तो भारतीय फैंस के लिए asia cup एक ऐसा ड्रेस रिहर्सल जैसा होने वाला है। क्या आप इस बात से इत्तेफाक रखते हैं? अगर हाँ तो कमेंट सेक्शन खुला है, जमकर अपनी राय वहां पर हमें जाके बताएं। फिलहाल इस asia cup में भारतीय टीम में कौन कौन जाएगा और किसका पत्ता कट जाएगा, इस राज पर से पर्दाफाश बहुत जल्द होने वाला है, क्योंकि खबरों के मुताबिक asia cup के लिए टीम इंडिया का ऐलान आज हो सकता है। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड की मीटिंग आज नई दिल्ली में होनी है, जहां श्रेयस अय्यर और विकेट कीपर बैटर केएल राहुल के फिटनेस और उनकी टीम में सिलेक्शन, ये एक अहम मुद्दा होने वाला है। तो कौन-कौन होगा इस मीटिंग में? इस बैठक में चीफ सेलेक्टर ajitagarkar के अलावा भारतीय कप्तान rohit sharma, head coach rahuldravid शामिल होंगे। चयनकर्ता S S Das video conference के जरिए मीटिंग में जुड़ेंगे, क्योंकि अभी भी वो टीम के साथ आयरलैंड के दौरे पर हैं। केएल राहुल और श्रेयस अय्यर का फिटनेस स्टैट्स इस मीटिंग का अहम मुद्दा होने वाला है और इन दोनों के चयन पर भारतीय टीम का कॉम्बिनेशन बहुत हद तक डिपेंड करता है। बॉस, bcci को इन दोनों प्लेयर्स के बारे में नेशनल क्रिकेट एकेडमी से अंतिम मंजूरी अभी तक नहीं मिली है। दोनों खिलाड़ी इस समय बेंगलुरु के एनसीए में हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक अय्यर ने इस सप्ताह की शुरुआत में अपने पहले प्रैक्टिस मैच में बिना परेशानी के पूरे 50 ओवर तक फील्डिंग की और बल्लेबाजी करते हुए 38 रन भी बनाए। मैच पर एनसीए हेड वीवीएस लक्ष्मण और बल्लेबाजी कोच श्रीकेश कानितकर ने कड़ी नजर रखी। राहुल उस मैच में शामिल नहीं हुए थे। आज दूसरे प्रैक्टिस मैच में उनके शामिल होने की उम्मीद है। टीम इंडिया की विकेटकीपर समस्या को सुलझाने के लिए चोटिल ऋषभ पंत की गैर मौजूदगी में राहुल की फिटनेस बहुत जरूरी है। अगर राहुल की वापसी होती है तो उनके नंबर 5 पर बल्लेबाजी करने और विकेट कीपिंग करने की संभावना है। अगर वो वापसी नहीं करते हैं तो ईशान किशन विकेट कीपर की भूमिका के लिए सबसे आगे हो जाते हैं। वहीं अय्यर के फिट होने पर नंबर 4 की समस्या सुलझ जाएगी। अय्यर की गैर मौजूदगी में भारत ने हाल ही में वेस्टइंडीज में सूर्यकुमार यादव, संजू सैमसन और अक्षर पटेल को नंबर 4 पर खिलाया था। भारत की टी ट्वेंटी में उप कप्तान सूर्यकुमार यादव ने यह स्वीकार भी किया है, उन्होंने नंबर 4 के मौके का सही से फायदा नहीं उठाया। राहुल और अय्यर के मुद्दे के अलावा टीम का उप कप्तान कौन होगा, यह भी एक चर्चा होगी। इस मामले में अनुभव को देखेंगे तो बुमराह hardik pandya से आगे हैं। बुमराह ने 2022 में इंग्लैंड के खिलाफ ओवल टेस्ट में कप्तानी की थी। बुमराह साउथ अफ्रीका के वनडे दौरे पर पांड्या से पहले वनडे टीम के उप कप्तान भी रह चुके हैं। अगर आप asia cup और World Cup दोनों के लिए बुमराह को वनडे में उप कप्तान बनते हुए देखेंगे तो इसमें अब आपको हैरानी नहीं होनी चाहिए। इस वक्त बुमराह की कप्तानी में भारत ने आयरलैंड पर टी ट्वेंटी सीरीज में जीत भी दर्ज कर ली है। asia cup के बाद अक्टूबर में World Cup खेला जाएगा, इसलिए asia cup की टीम का चयन World Cup को ध्यान में रखते हुए ही किया जाएगा। आईसीसी ने World Cup के लिए टीम चुनने के लिए 5 सितंबर तक का समय दिया है। सेलेक्टर्स पहले दोनों टूर्नामेंट को ध्यान में रखते हुए 15 खिलाड़ियों को चुनना चाहते हैं और यह भारतीय टीम के लिए बेस्ट भी होगा। इस मीटिंग में कुछ स्टैंड बाय प्लेयर्स का सिलेक्शन भी होगा जो asia cup के लिए कोलंबो रवाना होने से पहले बेंगलुरु में 6 दिन के कैंप में शामिल होंगे। asia cup का पहला मुकाबला 30 अगस्त को पाकिस्तान और नेपाल के बीच मुल्तान में खेला जाएगा, जबकि भारत का पहला मैच 2 सितंबर को पाकिस्तान के खिलाफ श्रीलंका के कैंडी में होगा। और सही मायनों में World Cup की असली तैयारी asia cup से ही शुरू होगी। तो क्या लगता है क्या होगा टीम इंडिया का स्क्वाड? क्या इसमें संजू सैमसन अपनी जगह बना पाएंगे? क्या अय्यर और राहुल वापस आ पाएंगे? क्या युवा यशस्वी और तिलक वर्मा को टीम में शामिल करके सेलेक्टर्स हमें सरप्राइज करेंगे? और क्या स्पिन में अनुभव के लिए स्क्वाड में अश्विन की सरप्राइज एंट्री होगी? इन सब सवालों का जवाब bcci जल्द देने वाली है।
और फिर शायद उन सवालों के जवाब भी हमें मिल जाए जिनके जवाब फैंस को वेस्टइंडीज दौरे से मिलेंगे, ऐसा कहा जा रहा था। तो करते हैं इंतजार इंडिया की टीम सिलेक्शन का और मिलते हैं कल आपको एक और कड़क वीडियो के साथ यहीं यानी crico पर। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि आप ये और इससे रिलेटेड और वीडियोस देख पाएं। अपना ध्यान रखें, मिलते हैं जल्दी। जय हिंद।